मुंबई पर जो हमला था वो आतंकी तो था ही, मगर इसके साथ ही भारत की आर्थिक राजधानी जिसे कहते हैं, उस आर्थिक राजधानी की कमर कैसे तोड़ी जाए, इसकी भी पूरी तैयारी थी। उस आघात से तो हम निकले, मगर मुंबई वापस पटरी पर जीवन कैसे आया, आर्थिक गति मुंबई ने कैसे पकड़ी?
कि आपने बिल्कुल सही कहा, ये हमला इतना सुनियोजित था। आप टारगेट्स देखिए इसकी। ये ताज होटल जहां हम बैठे हुए हैं, ये ताज होटल जो है ये दुनिया भर के केवल टूरिस्ट नहीं, डिप्लोमेट्स यहाँ होते हैं, दुनिया भर की डिप्लोमेसी यहाँ होती है। जो ट्राइडेंट होटल है वहां पर कई लोगों के ऑफिसेस है, कई फॉरेन कंपनीज के ऑफिसेस है, या फिर अलग अलग प्रकार से लियोपोल्ड कैफे जहां पर ऑलवेज हमेशा फॉरेन टूरिस्ट रहते हैं, ऐसा बिल्कुल चुन चुन कर जहां ज्यूइश लोग रहते हैं। तो एक प्रकार से जी एक प्रकार से इसका प्लानिंग ऐसा किया गया था कि देश की आर्थिक राजधानी पर तो वो एक हमला था ही, लेकिन भारत की सार्वभौमता पर वो हमला था और एक दुनिया को संदेश था इस माध्यम से, क्योंकि एक इस हमले से पाकिस्तान ने या इन आतंकवादियों ने देश के, दुनिया के कम से कम पचास साठ देशों को चेताया, सूचित किया कि भारत के साथ आप अगर व्यवहार करोगे तो आपके लोग भारत में हम सुरक्षित नहीं रहने देंगे।
चबाड हाउस।
तो एक बहुत बड़ा अंतर्राष्ट्रीय षड्यंत्र ये था। लेकिन मैं वापस मुंबई की जनता का आभार व्यक्त करना चाहूंगा। मुझे आज भी याद है, मैंने कभी ये बात कही नहीं, लेकिन जिस दिन ये सारा हमला हुआ था तो मैं एम एल ए हॉस्टल में रहता था, लियोपोल्ड कैफे के बिल्कुल सामने हमारा एम एल ए हॉस्टल था बिल्कुल। और उस दिन एक श्रीलंका से एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आए थे, मेरे मित्र थे, उससे पहले यू एस में एक प्रोग्राम में मेरे साथ थे। तो उनका मुझे फ़ोन आया, तो उन्होंने कहा मैं आया हूँ, तो मैंने उनको डिनर पे इनवाइट किया। तो मैंने उनको कहा कि हम ताज में डिनर पे चलते हैं। मैंने कहा फॉरेन से आए तो चलो इनको कहीं ठीक जगह ले जाना चाहिए। तो हमारा तय भी हुआ कि ताज में हम डिनर पर आएंगे। लेकिन बाद में उन्होंने कहा कि Devendra ji, is it possible that we go somewhere around the airport? तो मैंने कहा हाँ ठीक है भाई, अराउंड the airport. अब हयात होटल था तो हम लोग हयात चले गए और वहाँ हयात में हम डिनर पे बैठे थे, तभी ये सारी घटनाएं शुरू हुई। तो उस समय की मुंबई वो पूरी मैंने देखी है, वो अनुभव की है, क्योंकि हम लोग हयात से निकले, उसके बाद हम लोगों ने वो जो वहां पर एक टैक्सी में जो बम धमाका हुआ था उसके बाद वो करीब करीब सुन देखा नहीं, लेकिन सुना हमने, मतलब इतना करीब से ये सारी चीजें हमने देखी, फिर हम तो यहीं थे। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये तीन चार दिन जो चले गए और उसके बाद एक गुस्सा भी फूटा लोगों का, लोग रास्तों पर भी आए, लेकिन उसके बाद जिस प्रकार से मुंबई ने अपने आप को संभाला, बहुत महत्वपूर्ण है। मुंबई के लोगों ने इस घटना का विरोध किया, इसका निषेध किया, इस पर आक्रोश किया, लेकिन मुंबई के लाइफ को डिस्टर्ब नहीं होने दिया।
बिल्कुल।
जो आतंकवादी चाहते थे कि एक डरी सहमी मुंबई अपने घरों में बैठी रहे और मुंबई की सड़कें खाली हो जाए और लोग अपने बच्चों को बाहर न निकलने दे, ऐसा कुछ मुंबई में नहीं हुआ। मुंबई के लोगों ने आतंकवादियों के जो उनकी मंशा थी उस मंशा को पस्त कर दिया। पूरी मुंबई बाहर निकली, मुंबई ने अपने सारे कामकाज शुरू किए, बच्चे स्कूलों में गए, लोगों ने अपनी नौकरियों को जाने का पूरा जो प्रबंध था वो किया। तो मुझे लगता है कि एक दिन में ये मुंबई खड़ी हुई और इससे जो आतंकवादियों की मंशा थी उसको हम परास्त कर पाए।